हेलो दोस्तों, वो दुल्हन थी तो कॉकरोच से भी डरती थी और अब वो माँ है, सांप को भी मार देती है। जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel simple life studio में। तो सुबह का टाइम हो रहा है दोस्तों और यहाँ पे मैं बेड ठीक कर रही हूँ। ज़िम्मेदारी इंसान को हर चीज़ सिखा देती है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले बेड ठीक करूँगी। बेड ठीक करने के बाद मैं बाहर की झाड़ू निकालूँगी। पतिदेव और बच्चे सो रहे हैं क्योंकि बच्चों की इलेक्शन की वजह से स्कूल में छुट्टी चल रही है, तो बच्चे और पतिदेव सो रहे हैं। तो मैं यहाँ पे मैं बाहर की झाड़ू निकाल लूँगी। बाहर की झाड़ू जब निकल जाएगी तो इसके बाद मैं घर की झाड़ू पोछा कर लूँगी। घर की झाड़ू पोछा करने के बाद मैं यहाँ पे पूजा करूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि घर की झाड़ू पोछा हो गई है और यहाँ पे मैं पूजा करने के लिए बर्तन धो रही हूँ। छुट्टी वाले दिन और शरीर आलस हो जाता है और कितना भी कर लो टाइम हो ही जाता है। तो अभी टाइम साढ़े सात बज गई है और ये पूजा कर रही हूँ मैं साढ़े सात बजे। और उसके बाद यहाँ पे बर्तन धुल जाएंगे तो एक लोटा मैं जल सूर्य भगवान को और एक लोटा जल मैं तुलसी महारानी को दे दूँगी और उसके बाद घर की होगी पूजा। और यहाँ पे पतिदेव और बच्चे भी जग गए हैं और घर की पूजा हो जाने के बाद मैं सीधा आ गई हूँ किचन में और यहाँ पे चाय बना रही हूँ क्योंकि पतिदेव भी रेडी हो रहे हैं ड्यूटी जाने के लिए। तो यहाँ पे मैं चाय बना रही हूँ और सुबह सुबह नहा धो के पूजा पाठ करने के बाद चाय पीने का आनंद ही कुछ और होता है, बहुत सुकून सा फील होता है। गर्मी में तो मैं चाय नहीं पीती हूँ पर सर्दी में थोड़ा पी लेती हूँ और ज़्यादा नहीं पीती हूँ, थोड़ा सा ही लेती हूँ। तो यहाँ पे मैं चीनी डाल दूँगी चाय में, चीनी के बिना तो अधूरा है चाय। तो यहाँ पे चाय छान लूँगी और चीनी डालने के तुरंत बाद ही चाय छान लूँगी। और आइए आप लोग भी मेरे साथ चाय पी लीजिए। चाय बनाते बनाते मेरे मन में एक विचार आ रहा था कि खुद को खुद ही खुश रखें, ये ज़िम्मेदारी किसी और को ना दे। तो यहाँ पे देखिए चाय बन गई है और पतिदेव मैं चाय पी लूँगी और पतिदेव ऑफिस चले जाएंगे, थोड़ी देर बाद आ जाएंगे और उसके बाद मैं बच्चों के लिए बनाऊँगी टेस्टी सा, हेल्दी सा, स्वादिष्ट सा नाश्ता veg sandwich, क्योंकि बच्चे रात में ही बता दिए थे कि मम्मी veg sandwich बना देना। तो यहाँ पे मैं पत्ता गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, प्याज ले ली हूँ और ब्रेड भी ली हूँ। तो ये सारी सब्जियाँ ले ली हूँ और उसके बाद यहाँ पे मैंने आलू उबाल ली थी और ये सारी सब्जियाँ मिक्स कर दी हूँ। इसमें मैं डाली हूँ पिज़्ज़ा ओरेगेनो और चिली फ्लेक्स ताकि पिज़्ज़ा के जैसा टेस्ट आए और इसको हम बिहारी भाषा में चोखा ही बोल सकते हैं। तो यहाँ पे ब्रेड पे मैं चोखा रख दी हूँ और उसके बाद मैं इसके ऊपर डालूँगी चीज़। और यहाँ पे ब्रेड थोड़ी छोटी है तो मैं चीज़ को तोड़ तोड़ के डालूँगी। और सैंडविच मेकर आप वहाँ पे आप देख सकते हैं कि रखा हुआ है, तो उसमें मैं सैंडविच को सेक लूँगी। तो यहाँ पे देखिए चीज़ डालने के बाद यहाँ पे मैं ऊपर से एक ब्रेड रख दूँगी और सैंडविच सेकने के लिए तैयार है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सैंडविच सीख गई है।
तब तक मैं दूसरा सैंडविच बनने के लिए तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सैंडविच सीख गई है और यहाँ पे टेस्टी सा, हेल्दी सा, स्वादिष्ट सा सैंडविच बन गया है। और उसके बाद बच्चे भी नाश्ता कर लिए थे और पतिदेव भी नाश्ता कर लिए थे, आ गए थे पतिदेव। तो पतिदेव को मार्केट में कुछ काम था तो मैं भी आ गई हूँ मार्केट और पतिदेव अपना काम कर रहे थे तो मैं भी यहाँ पे अपना काम कर लेती हूँ। और, और यहाँ पे मुझे कुछ सामान लेना था किचन के लिए तो यहाँ पे मैं भी अपना काम कर ली हूँ। और काम करने के बाद सीधा आ गई हूँ घर। और घर आने के बाद यहाँ पे बच्चों की फेवरेट चीज़ लाई हूँ, समोसा, मिर्ची बड़ा और प्याज की कचौड़ी। तो यहाँ पे देखिए इस पैकेट में लिखा हुआ है कि पच्चीस ग्यारह दो हज़ार तेईस को मतदान अवश्य करें। तो यहाँ पे देखिए प्याज की कचौड़ी है, मिर्ची वाले हैं और समोसे हैं। इनमें से आपको क्या पसंद है प्लीज़।